शुआ नमस्कार दोस्तों सक्षम चिंग रख स्वागत आध सीय स्वागत है तो दोस्तों आज हम बनाने वाले है आलू की टिक्कि इसके लिए हमने कुछ आलू ओल के छील के रख लिया हैं और इसके लिए हमने एक कटोरी अरारोट लिया है जो आराम से असानी से और है नमक चलिए हम इसे बनाते हैं तो दोस्तों टिक्की बनाने के लिए सबसे पहले एक बाउल ले ले लेए फिर हम आलू को काद्धो कस करेंगे लें लेंगे इस तरह से हमें सारे आलू को कद्दू कस कर लेना है और दोस्तों आलू आप वाइल करने के बाद कुछ देर के लिए उन्हें ठंडा होने के लिए छोड़ दें क्योंकि आलू जब ठंडा हो जाता है न तो टिकी एक्दम क्रिस्पी बढ़िया बनती है तो इस चीज का ध्यान आपके जितना हो सके आलू को ठंडा कर लें मैंने को अबाल के एक दू गंटे पहले रख दिया था तो यह बिल्कुल ठंडे हो चुके हैं अब इसी तरीके से सारे आलू को कद्दू कस तो दोस्तों आलू हमारे कद्दू कस हो चुके हैं अब हम इसमें डालेंगे अरा जोस्तों नमक हम बहुत कम मत्रा में डालेंगे बहुत थोड़ा आप चाहे तो इसकी भी कर सकते हैं लेकिन नमक पढ़ जाता है तो तेस्ट अच्छा आजाता है थोड़ा सब्सक्राइब कर लेंगे में इस तरीके से क्रिस्पी आप इसको हासे भी कर सकते हैं हासे बहुत अच्छे से हो जाता है कि अजे अरा रोट जो पढ़ता है ना सबी ठेले वाले इसको डालते हैं क्यूंकि टिक्की को न बना के तयार करता है कुर्कुरी हो जाती है क्रिस्पी आप देखना दोस्तों बहुत अच्छी बनाती है एक बार ट्राइ करके ज़रूर देखें हम इसमें अरारूर थोड़ा सा और दो चमश डाल लेते हैं क्योंकि में इसमें कम लग रहा है और बस इसको इस तरीके से हम सारा मिक्स कर देंगे तो दोस्तों डिक्की का आलू वार तयार हो चुका है हम ने तयार करके इसको रख लिया है पाश मिनट के लिए हम इसको ढखके रख देते तब तक ए गैस की तरफ चलेंगे तो दोस्तों गैस को करेंगे हम और हमने इसको बनाने के लिए लोहे का तबा लिया आजम टिक की लोहे की तबिद पर बनाने वाले हैं दोस्तों और आप देखें कितनी टेस्टी बनती है अब हम इस पर डालेंगे थोड़ा सा रिफाइन नोई यह हम इस पर तलेंगे तो हमने यह इतना रिफाइन ओल डाल लिया इसके ओल हमारा गरम हो रहा है दोस्तों तब तक आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्स्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें शेर करना फिल्कुल ना भूलें दोस्तों तेल हमारा जित तक गरम हो रहा है तो तक हम अपनी आलू की टिक्की तियार कर लेंगे इसके लिए हमने थोड़ा से यह रिफाइन ओल लिया है हाथों में लगा लेंगे इसको इस तरह से जिसे यह प्रेश कर देना है इस तरीके से साइज में आप छोटा बड़ा अपनी हिसाब से ले सकते हैं जितनी बड़ी आपको टिक्की चाहिए या छोटी चाहिए दोस्तों टिक्की अच्छी बने इसके लिए पूरा वीडियो जरूर देखे इसके बिल्कुल ना करें यह तरीके से हम थोड़ी बड़ी ले रहे हैं वह उपने थोड़ी छोटी लिए ज्यादा पथला ने करना बहुत ज्यादा मोटा भी नहीं रखना है इस तरीके से करेंगे दोस्तों तेल हमारा बहुत अच्छी से गर्म हो चुका है अब में टिक्की बहुत ही सा धानी से इस तरीके से रख देंगे इस तरीके से आपके तवी पर जिन्मीनी टिक्किया आ जाए आसानी सब बस उतनी ही रखें कि मैंने इंपर फास्ट टिक्की रखनी है अब में इनको बिल्कुल स्लो गैस में सिखने देंगे दीरे दीरे और वीश-वीश में उलटे-बलटे रहेंगे दोस्तों आप देश सकते हैं टिक्की हमारी कुछ फूली फूली लगनी लग गई है और आप इसको ऍलो फ्लेम पर ही और अगर आपको ज्यादा हलका लग रहा है तो आप मीडियम फ्लेम मी कर सकते फिर सिर्व कर देना है तो अब तो दोस्तों टिक्की को में एक बार पलट लेंगे इस तरीके से यह देखें हमारे टिक्की सिखने लग देए बहुत तीच साथ धाने चे करना है दोस्तों देखें कलर चैंज हो चुका है इनका इस तरीके से हम सालिप पलट देंगे गैस को फिर से स्लो कर देंगे तो आप देख सकते हैं इसमें बिलकुल भी तूटी-पूटी नहीं है बहुत आराम से पलट गई है और इसी तरीके से मुझटे-पलटे-पलटे सेख के हम आपको पूरी दिखाएंगे दोस्तों तिक्क मोटी-पोटी लग रहे हैं आपको में बहुत पदली डालेती और यह फूल चुकी है अब यह टिकी जब तयार हो जाती है ना जब फूल जाती है तो दोस्तों इसको में हाई फ्लेम पे थोड़ा सा फ्राइ कर लेना है जिससे और भी अच्छी से क्रिस्पी हो जाएंगे द कर्णा दोस्तों को यह देकरें दोस्तों हो गई है मारे टिक्की एकदम बाजार जैसे कुरकुरी एकड़ी प्रिस्पी है इनकी आवाज आपको सुनाते हैं मुप अब कितने प्लाइं और अंदर से भी बढ़ी तरीके से पक चुकी रहे हैं यह फूल चुकी है अंदर से फ तो दोस्तों हमारी रेस्पी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और कमेंट्स करके हमें जरूर पता हैं कि आपको यह रेस्पी कैसी लगी थेंक्यू बाइबाई